दोस्तो अगर आप प्लांट्स लवर हो या माउंटिन्स पर केम्पिंग ब्लॉगिंग करते हो तो ये वीडियो खास कर आपके लिए है इसमें हम भारत में पाए जाने वाले पाँच सबसे जहरीले पौदे आपको बताएंगे जिने छूने वर्ते ही इंसान की मौत तक हो जा है इस पौदे का फूल बहुत ही सुंदर लगता है लेकिन आप इस पौदे के फूल की सुंदरता पर मत जाईए क्योंकि इसका फूल इतना सुंदर दिखता है उतना ही जहरीला भी होता है अगर कोई ब्यक्ति इस पौदे के किसी भी हिस्से को खाया गलती से मुह में चला तो उसे तेज सिर्दर्द सरीर पर सूजन और बुकार के साथ साथ उसकी यादास जाने लगती है लोग इसे अपने गार्डन में लगाकर गलती कर बैठते हैं आप ऐसी गलती नहीं करना नमर दो सूसाइट ट्री यह ट्री खासकर केरल में ज्यादा संक्या में पाया जाता है इस पौदे से केरल में कई मौते भी हो चुकी है इस सूसाइट ट्री के फूलों और फलों में अधिक जहर होता है और इसका जहर सरीर में तेजी से असर भी करता है इस सूसाइट ट्री का अलकलाइड नामक जहर पाया जाता है अब चलते हैं नमबर तीन की तरह नमबर तीन गुलावी मटर इस पोदे को कई जगहों पर रोजरी मटर के नाम से भी जाना जाता है यह पोदा भारत में हर जगह पाया जाता है इसकी फली मटर की तरह होती है इस गुलावी मटर के तो कनेर का पौदा भारत के घरों के आजपास बाग बगीचों में वड़े आराम से देखने को मिल जाता है। लोग इस पौदे के फूल का उप्योग पूजन में भी करते हैं। इस कनेर के पौदे का बीज बहुत ही जहरीला होता है। इसका एक बीज डाइक किसिन के सो टेबलिट के बराबर होता है। इस बीज को खाने से दिल की लड़कन चलते चलते एकदम से रुख जाती है। अब बात करते हैं लाश्ट और सबसे कतरनाक पौदे के बारे में। नमर 5 अरंडी अरंडी के पौदे से भी आप बलीबाती परिचेत होगे। यह पौदे अधिकांस गामों में कहीं कहीं बहुत अधिक संक्या में देखने को भी मिलते हैं। भारतिये गामों में इस पौदे के पत्तों का उपियोग सरीर की सूजन कम करने के लिए किया जाता है। और यह सरीर की सूजन पर ठीक से काम भी करता है। पर दोस्तों वास्चर चकित कर देने वाली बात तो यह है। इस अरंडी के बीज में टॉक्सिक नामक जहर पाया जाता है। जो एक स्नेक में भी पाया जाता है। इसके फौलों को छूने बर से ही बलड प्रेसर के साथ साथ पेट समंदित समस्या होने लगती है। अगर समय पर बैक्ती को सही इलाज ना मिले तो उसकी मौत भी हो जाती है। तो यह थे बारत के कुछ जहरीले पौदे। दूस्तों अगर यह जानकारी आपके काम आई हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब करके जरूर जाना। जैहिंद।